जय श्री प्रकट संतोषी माता। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको राजस्थान के जोधपुर में स्थित pragat shree संतोषी माता के साक्षात दर्शन करने के लिए जानकारी प्रस्तुत कर रही हूँ। राव जोधा द्वारा बसाया गया जोधपुर शहर को कौन नहीं जानता। पर्यटन की दृष्टि से वह यहाँ के मृदुभाषी लोग व पूरी दुनिया में अपनायत के लिए जग चावा जोधपुर, जिसे सूर्य नगरी व ब्लू सिटी के नाम से भी जाना जाता है। जोधपुर रेलवे स्टेशन से करीब आठ किलोमीटर की दूरी पर जोधपुर नागौर मार्ग पर मंडोर कृषि मंडी के पास लाल सागर की अत्यंत ही मनमोहक व रमणीक पहाड़ियों के बीचों बीच pragat shree संतोषी माता का मंदिर है। जानकारों के मुताबिक यहाँ संतोषी माँ स्वयं प्रकट होने से इस मंदिर का नाम pragat shree संतोषी माता के नाम से जाना जाता है। आप भी एक बार दर्शन करने जरूर पधारें। दूर दराज से दर्शनार्थी यहाँ माता जी के दर्शन करने आते हैं। शुक्रवार व नवरात्रा के दिन दर्शनार्थियों की संख्या बहुत अधिक रहती है। अब मैं आपको pragat shree संतोषी माता की व्रत विधि के बारे में संपूर्ण जानकारी बताने जा रही हूँ। किसी भी शुक्रवार को यथासंभव हो सके तो आपके शहर या गांव में संतोषी माता के मंदिर जाकर मन ही मन संकल्प लेकर, हे संतोषी माता, मैं अगले शुक्रवार से आपका व्रत करने का संकल्प ले रही हूँ, मुझे शक्ति प्रदान करना, मुझसे भूलवश कोई छोटी मोटी गलती हो तो क्षमा करना माँ, मेरी मनोकामना पूर्ण करना। यदि आपके आसपास कोई मंदिर नहीं हो तो आप संतोषी माता की तस्वीर घर पर लेकर आए और माता जी की फोटो के सामने संकल्प लेकर व्रत की शुरुआत करें। आपकी मनवांछित इच्छा पूरी होगी। कम से कम सोलह शुक्रवार को संतोषी माता के व्रत करके उद्यापन कर सकते हैं। महिला व पुरुष दोनों इस व्रत को कर सकते हैं। व्रत के दिन कोई भी खट्टी चीज़ों को घर में न लाए, न छुए और न ही खाए। अपने सामर्थ्य अनुसार सोलह शुक्रवार के बाद भी कंटिन्यू आप इस व्रत को कर सकते हैं। व्रत खोलते समय माता जी की तस्वीर के सामने घी का दीपक जलाएं। तत्पश्चात तांबे का जल से भरा कलश, चना, गुड़, केला व कोई भी मिठाई का भोग माता जी को अर्पण करके व्रत खोलें। रसोई में बिना खटाई की वस्तुएं जैसे खीर, पूड़ी, हलवा, बिना खटाई की सब्जी बनाकर आप इस व्रत को खोल सकते हैं। श्री संतोषी माता के व्रत उद्यापन व कथा जल्द ही अगले वीडियो में अपलोड करेंगे। जय श्री प्रकट संतोषी माता, lal saagar jodhpur आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें।